99% लोग नहीं जानते नींबू और अदरक को एक साथ खाने के फ़ायदों के बारे में। Hello friends, welcome back to Unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ अदरक और नींबू का इंस्टेंट अचार कैसे बनाएँ और नींबू और अदरक को एक साथ खाने के क्या-क्या फ़ायदे आपको हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिले। सबसे पहले बात कर लेते हैं अदरक में कौन-कौन से विटामिन्स होते हैं। होप का कहना है कि अदरक एक पोषक तत्वों का पावर हाउस है जिसमें विटामिन्स की एक बहुत ही बड़ी मात्रा पाई जाती है, जिसमें विटामिन सी और विटामिन बी, थायमिन, राइबोफ्लेविन और नियासिन शामिल है। साथ ही आयरन, कैल्शियम और फास्फोरस जैसे खनिज भी इसमें पाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं नींबू में क्या पाया जाता है। नींबू में विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन ए अगर एक भाग है तो विटामिन बी दो भाग और विटामिन सी तीन भाग। इसमें पोटेशियम, लोहा, सोडियम, मैग्नीशियम, तांबा, फास्फोरस और क्लोरीन तत्व तो हैं ही, प्रोटीन, वसा और कार्बोस भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। अब बात कर लेते हैं अदरक खाने से कौन सी बीमारियां दूर होती हैं। अदरक हमारे पाचन शक्ति को मजबूत करने के साथ-साथ गैस दर्द, दस्त को दूर करती है, कब्ज की समस्या को भी दूर करती है। अदरक कैंसर जैसी गंभीर बीमारी की रोकथाम में भी मददगार होती है। इसमें पाई जाने वाली एंटीऑक्सीडेंट्स कैंसर पैदा करने वाले सेल्स से लड़ती हैं और उसकी रोकथाम करने में आपकी मदद करती हैं। बात कर लेते हैं नींबू कौन-कौन सी बीमारी में काम आता है। यह खराब गले, कब्ज़, किडनी और मसूड़ों की समस्याओं में राहत पहुंचाता है। साथ ही ब्लड प्रेशर, तनाव को कम करता है। त्वचा को स्वस्थ बनाने के साथ ही लीवर के लिए भी यह बेहतर होता है। पाचन क्रिया, वज़न को कंट्रोल करने और कई तरह के कैंसर से बचाव करने में नींबू पानी मददगार होता है। अब बात कर लेते हैं रोज़ाना अदरक का सेवन करने से क्या होता है। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं जो खासकर जोड़ों के दर्द को दूर करने में असरदार साबित होते हैं। इतना ही नहीं, अदरक शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। इसके सेवन से पेट दर्द से छुटकारा मिलता है, मितली की दिक्कत दूर होती है और वज़न कंट्रोल करने के लिए बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर आप अदरक और नींबू का सेवन करते हैं तो आपको इससे ढेरों फ़ायदे हो सकते हैं। आप इसकी ड्रिंक बना करके ले सकते हैं या फिर आप इस तरह से अचार बना करके भी ले सकते हैं और ये अचार इंस्टेंट बन करके तैयार हो जाता है। तो वीडियो में आगे हम बताएंगे। तो इसके ढेर सारे फ़ायदे आपको मिल सकते हैं। उनमें से पांच फ़ायदों के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। नंबर वन, डाइजेशन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है अदरक और नींबू।
अदरक पाचन से जुड़ी दिक्कतों जैसे कब्ज, पेट में गैस, एसिडिटी, उल्टी आने की दिक्कतों से छुटकारा मिलता है। इसे पेट फूलने की समस्या में भी लिया जा सकता है। नंबर टू, सर्दी जुकाम के लिए अदरक जुकाम और सर्दी का आयुर्वेदिक नुस्खा है। इसे खाने के लिए अदरक में बराबर मात्रा में दालचीनी और लेमन ग्रास को दुगनी मात्रा में लेकर पानी में पका लें। इस पानी को गरम गरम कप में परोस कर पिएं, जुकाम दूर हो जाएगा। नंबर थ्री, जोड़ों का दर्द होगा दूर। जिन लोगों को जोड़ों के दर्द की परेशानी है वे अदरक का सेवन कर सकते हैं। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर अदरक जोड़ों के दर्द से निजात दिलाने में मददगार है। आप अदरक का पाउडर पानी में मिलाकर पी सकते हैं या फिर अदरक के टुकड़े पानी में पकाकर भी पिए जा सकते हैं। नंबर फोर, इन्फेक्शन से छुटकारा। ताज़ा अदरक का सेवन इन्फेक्शन के खतरे को दूर रखता है। यह अदरक के एंटीबैक्टीरियल गुणों के चलते होता है। इसका सेवन बैक्टीरिया को दूर रखता है। दांतों में होने वाले इन्फेक्शन को भी छुट्टी कर देता है। नंबर फाइव, कोलेस्ट्रॉल लेवल होता है कम। अदरक के सेवन से बैड कोलेस्ट्रॉल कम करने में बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। बुरा कोलेस्ट्रॉल कई स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों का कारण बन सकता है। ऐसे में अदरक को डाइट में शामिल करना अच्छे माना जाता है। अदरक के सेवन से दिल की सेहत भी दुरुस्त रहती है। अब बात कर लेते हैं अदरक का अचार कैसे बनाएं। तो यहाँ पर हमने ले लिया है अदरक और इसको हमने अच्छे से पील कर लिया है अच्छे से, और इसको हम यहाँ पर इसका जो मॉइस्चर है वो एक कॉटन के कपड़े से इसको साफ़ कर लेंगे, जिससे कि ये अचार ख़राब ना हो। आप इसको इंस्टेंटली बना सकते हैं, दो या तीन के दिन के लिए भी आप इसको बना सकते हैं या फिर आप इसको एक वीक के लिए भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से इसको हम स्लाइसेस में कट कर लेंगे। बहुत ही बारीक बारीक स्लाइसेस इसकी बनाएंगे, जो खाने में भी टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, और ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, आपके अर्थराइटिस की प्रॉब्लम को दूर करता है, यानी जोड़ों के दर्द के लिए भी बेहद फ़ायदेमंद है। किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, सर्दी जुकाम है या फिर आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है, एसिडिटी गैस की प्रॉब्लम को भी ये दूर करता है। इतना फ़ायदेमंद होता है ये। तो इस तरह से हम इसको छोटे-छोटे जो इस तरह से हम छोटे-छोटे पीसेस में इसको हमने कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो आप इसको किसी भी तरह से कट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने इसको इस तरह से कट कर लिया है और एक जो कंटेनर है इसको ले लेंगे और कंटेनर को हमें यहाँ पर पूरा नहीं भरना है, थोड़ा नीचे रखना है जिससे कि ये ख़राब ना हो जल्दी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप इस अचार को बनाते हैं तो ये अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। आप इसको पूरी पराठा, चपाती या फिर आप दाल राइस के साथ भी आप इसको ले सकते हैं। खाने में तो टेस्टी होता ही है, साथ में आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। आप अदरक का जूस और नींबू का जूस पानी में मिक्स करके काले नमक या फिर सेंधा नमक के साथ भी ले सकते हैं, जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो यहाँ पर हमने अदरक लिया है, लगभग यहाँ पर 100 ग्राम अदरक लिया है और यहाँ पर एक लेमन का जूस हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है इसमें, आप देख सकते हैं। और लेमन में भरपूर मात्रा में विटामिन्स होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हो सकते हैं। तो आप इस तरह से इसको बना करके ज़रूर खाएं और खाने में तो टेस्टी होता ही है और सर्दियों में ये बहुत सारी समस्याओं का भी आपको निजात दिला सकता है। तो यहाँ पर हमने एक चुटकी नमक डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको हमने मिक्स करने के बाद इसका कलर जो है एकदम लाल हो चुका है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होता है। आप चाहें तो इसको धूप भी लगा सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे भी घर में रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये चार से पाँच दिन आराम से चल जाता है। अदरक और नींबू के मिश्रण के सेवन से आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ सकता है और एक्स्ट्रा कैलोरी बर्न करने में मदद मिलती है। और आप नींबू और अदरक का सेवन करते हैं तो ये आपके इंसुलिन प्रतिरोध की क्षमता को बढ़ाने और शरीर में फैट की मात्रा को कम करने के लिए जाना जाता है। ये आपकी गैस, एसिडिटी और कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम को दूर करता है और बुखार, बालों और त्वचा के लिए भी बेहद फ़ायदेमंद होता है। वेट लॉस करना चाहते हैं तो आप इसको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करता है। गले में किसी भी तरह के इन्फेक्शन को दूर करने का काम करता है। पैरों के लिए भी बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। जैसे जोड़ों के दर्द होते हैं या पैरों में दर्द होने लगता है तो उसके लिए भी बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। तो इसको आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक Unique tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ मिलती रहें। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.